Hello friends, welcome here. कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing good. मैं फिर से आ गई आप लोगों के लिए न्यू रीडिंग लेकर एंड आज की रीडिंग है हमारी पिकअप पाइल रीडिंग एंड इस रीडिंग में हम लोग चेक करने वाले हैं कि इन द ईयर 2021 आप लोगों की कौन सी wish, कौन सी इच्छा, कौन सी डिज़ायर पूरी होने वाली है, प्लस आप लोग क्या अचीव कर सकते हैं, क्या सावधानियाँ आपको बरतनी चाहिए, क्या आपके लिए डिवाइन के मैसेजेस हैं, क्या guidance है एंड कौन सी wish आपकी कम ट्रू होगी एंड आप क्या अचीव करेंगे, राइट right? तो ये 2021 पूरे की रीडिंग है कि आपकी कौन सी इच्छा पूरी होगी, क्या guidance रहेगी, क्या आप अचीव करेंगे, क्या थोड़ा और डिले हो सकता है। Each and everything we are going to discuss in this reading. हमारे पास है three piles. Pile number one change, पास से देख लीजिए। Pile number two celebration, pile number three dreams. आपको क्या करना है, आपको अपनी इंट्यूशन के अकॉर्डिंग अपना पाइल चूज़ करना है एंड वहाँ से वीडियो को देखना स्टार्ट करना है। कुछ लोगों से हो सकता है पूरी चीज़ें रेजोनेट ना करें बिकॉज ये जनरल है। अगर आपको सिर्फ अपनी रीडिंग करवानी है तो आप लोग पर्सनल रीडिंग्स भी बुक करा सकते हैं, राइट? एंड uh, अगर 21 की पूरी प्रिडिक्शन आप लोगों को चाहिए, 21 की पूरी प्रिडिक्शन आपको चाहिए तो 2100 रुपीज़ चार्जेस लगेंगे एंड 2100 में ईयर 21 की पूरी रीडिंग आपको मिलेगी डेफिनेटली, ठीक है। एंड आई होप कि अब तक आपने चूज़ कर लिए होंगे कार्ड्स। चलते हैं रीडिंग की ओर। Hey friends, welcome here. Change, your first card is change, ठीक है। जिन्होंने फर्स्ट पाइल चूज़ किया था चेंज, उन लोगों के लिए मैं रीडिंग करने जा रही हूँ कि 21 में आपकी कौन सी wish पूरी होने वाली है, कौन सी डिज़ायर पूरी होने वाली है, क्या आपको मिलने वाला है, क्या आप अचीव करने वाले हैं, क्या चेंजेस आने वाले हैं आपकी लाइफ में, प्लस क्या guidance है। अगर आपको ऐसी पर्सनल रीडिंग भी करवानी है, बिकॉज ये रीडिंग बहुत सारे लोगों के लिए है एंड पर्सनल रीडिंग में सिर्फ आपकी बात होगी, तो 2100 रुपीज़ पे करके आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर गिवन है, वहाँ पे कांटेक्ट करके अपनी पर्सनल रीडिंग भी बुक करा सकते हैं। तो your card is change. In life nothing is permanent, constant change is inevitable, okay. तो लाइफ में कुछ भी परमानेंट नहीं होता, चेंजेस आने ही होते हैं। रात है तो सुबह है, सुबह है तो रात है, रात के बिना सुबह अधूरी है और सुबह के बिना रात। ये जनरल रीडिंग है, जितने मैसेजेस रेजोनेट करें डेफिनेटली रखना and leave the rest. And ये पूरे 21 के ईयर के लिए है, जब भी आप चाहें आप चेक कर सकते हैं। तो देखते हैं कि टैरो क्या कहते हैं। Justice, Eight of rods, four of cups and अगर मैं बॉटम चेक करूं तो knight of wands. Libra, Cancer, Pisces, Scorpio, Aries, Leo, Sag, आप या आपके पर्सन जिससे भी आप बहुत प्यार करते हैं उनके जोडियक साइन हो सकते हैं, आपके हस्बैंड हो सकते हैं, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड हो सकते हैं, हस्बैंड वाइफ हो सकते हैं। ठीक है, तो बात करते हैं कि 2021 ईयर की। नंबर वन थिंग, आप लोगों की लाइफ में बैलेंस आ रहा है, ब्यूटीफुल बैलेंस, जो कि सबके लाइफ में बहुत ज़रूरी है। एंड नो एनी डाउट कि आप इस बैलेंस को बहुत टाइम से बनाने की कोशिश कर रहे हो। लेकिन बिफोर स्टार्टिंग द रीडिंग मैं मास्टर कार्ड भी लेना चाहूँगी आपका। एंड मास्टर कार्ड है द मून, मास्टर कार्ड है आपका द मून एंड बॉटम है मास्टर कार्ड का the hierophant. Beautiful, amazing and बहुत ही बेहतरीन कार्ड्स आए हैं आपके। देखिए, मैं आपके कुछ क्वालिफिकेशन बता देती हूँ। क्वालिफिकेशन मीन्स कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स बता देती हूँ जिससे आपको क्लैरिटी मिल जाएगी ये रीडिंग आपकी है। फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने साइन ऑलरेडी बता दी हैं। सेकेंड थिंग इज दिस कि आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो, सेंसिटिव हो, माता रानी में बिलीव रखने वाले हो। मे बी आप में से कुछ लोग शिव शक्ति दोनों की पूजा करते हो। आप काफ़ी स्पिरिचुअल हो, ट्रेडिशनल हो, धार्मिक हो एंड आप में से काफ़ी लोग रिलेशनशिप में भी हैं, लेकिन आपके पर्सन आपको इग्नोर करते हैं, ढंग से बात नहीं करते, खुल के बात नहीं करते, अपनी फीलिंग्स को अच्छी तरह से बयां नहीं करते। वहीं आप में से कुछ लोग वेट कर रहे हैं किसी कोर्ट केस के ओवर होने का, उसमें जस्टिस लेने का, कोई डाइवोर्स का, कुछ लोग वेट कर रहे हैं मैरिज का, तो भी बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि आप लोगों की कोर्ट मैरिज हो। आपको जस्टिस मिलता हुआ दिखाई दे रहा है इन द ईयर 2021। जिन भी चीज़ों में अभी तक आपने बहुत एफर्ट्स लगाए हैं एंड ये जस्टिस आपको ऐसे नहीं है कि आज मांगा और कल मिल गया। आपने 2020 में बहुत एफर्ट्स लगाए हैं एंड फाइनली एक equal give and take and justice आपको 2021 में मिलेगा। फर्स्ट कार्ड ही जस्टिस है। ब्यूटीफुल चेंज आपकी लाइफ में आएगा कि आपको जस्टिस मिलेगा। सेकेंड कार्ड ग्रोथ का कार्ड है, ट्रैवलिंग का कार्ड है। हो सकता है आप लोग काफ़ी जगह जाने की, ट्रैवलिंग की प्लानिंग कर रहे हो, तो 2021 में आप वो ट्रैवलिंग कर पाओगे। किसी के कम्युनिकेशन का वेट कर रहे हो तो वो पर्सन डेफिनेटली कांटेक्ट करेंगे एंड कम्युनिकेशन स्टार्ट हो जाएगा।
किसी नई जॉब का वो वेट कर रहे हो, किसी नई अपॉर्चुनिटी का वेट कर रहे हो, तो वो भी सामने से आती हुई दिखाई दे रही है। या फिर किसी पर्सन के प्रपोजल का वेट कर रहे हो तो डेफिनेटली वो भी सामने से आ रहा है एंड वो चीज़ें भी सेटल डाउन होने वाली हैं। हायरोफेंट का कार्ड है, बहुत सारे लोगों की मैरिज दिखती है, हायरोफेंट एंड जस्टिस, कुछ लोगों की कोर्ट मैरिज एंड कुछ लोगों की उनके रीति रिवाजों के अनुसार मैरिज। जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज़ किया है, मैरिज के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनके पर्सन अभी बात नहीं कर रहे हैं खुल के, लेकिन इन द ईयर 2021 में वो बात भी करेंगे, प्रपोजल भी लेकर आएंगे और मैरिज भी करेंगे। एक अच्छा कम्युनिकेशन, एक जस्टिस, एक बैलेंस मैरिज, कोर्ट मैरिज और कुछ लोगों की ट्रेडिशनल मैरिज, ट्रैवलिंग, नए प्रपोजल्स को अधेयर करना, चाहे वो लव लाइफ के हों, चाहे वो बिजनेस के हों, चाहे वो कैरियर के हों, वो सब चीज़ें डेफिनेटली इन द ईयर 2021 में आती हुई दिखाई दे रही हैं। एंड आप इस पर्सन का बहुत टाइम से वेट कर रहे हो, आप इसी से मैरिज करना चाहते हो। अगर आपको कोई और रिश्ता कोई ऑफर भी करता है तो आप नेग्लेक्ट कर देते हो, आप येस नहीं बोलते हो। तो definitely <coughs> sorry in the year 2021 ये रिश्ता सामने से आएगा एंड ये चीज़ें कमिटमेंट मैरिज तक पहुंच जाएंगी। एंड डेफिनेटली डबल कंफर्मेशन है कि 2021 में जिन्होंने पाइल वन चूज़ किया है उनकी मैरिज हो जाएगी। हो सकता है कुछ लोग मैरिज के बाद भी out of city, out of India travel करें, हनीमून पे जाएं, वो पॉसिबिलिटी भी काफ़ी अच्छी रहेगी। एंड अगर कुछ लोग अभी से प्लानिंग कर रहे हैं कहीं बाहर जाने का, घूमने का, तो वो भी पॉसिबिलिटी रहेगी कि चीज़ें वेल प्लान्ड हो जाएं। एंड कुछ लोगों का फॉरेन ट्रैवल जो सपना होता है वो भी कई लोगों का वीज़ा लग जाए 2021 में और वो लोग फॉरेन ट्रैवल कर पाएँ, बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है। कुछ लोग हो सकता है कि शादी के लिए अच्छी गोल्ड ज्वेलरी खरीदने का भी प्लान कर रहे हों एंड 2021 में काफ़ी ज़्यादा गोल्ड की ज्वेलरी वो लोग परचेस करें, समझ रहे हैं आप, गोल्ड परचेस करें, डायमंड परचेस करें। तो और कार्ड चेक करते हैं कि आपके बारे में क्या बताते हैं। This card is book and ये बुक को देखिए आप, 2021 में आपकी लाइफ के जो पन्ने मुड़े हुए थे, जो पन्ने अधूरे थे, वो पूरे हो जाएंगे एंड जो चैप्टर इनकम्प्लीट थे वो कंप्लीट होंगे, प्लस जो चीज़ें हाइड थी वो ओपन अप हो जाएंगी। ठीक है, आप बहुत मैच्योर बनोगे, बहुत वाइज बनोगे, बहुत इंटेलिजेंट बनोगे। एंड मुझे काफ़ी लोगों का 1, 10, 19, 28 नंबर इंपॉर्टेंट दिख रहा है। ओके, And your next card is child. Oh my god, अगर आप लोग बेबी प्लान कर रहे हैं तो इन द ईयर 2021 में डेफिनेटली आप लोग मदर फादर बन जाएंगे, आपका बेबी होगा। वन मोर कार्ड लेते हैं, बकेट। ओ my god, कोई आपको प्रपोज करेगा, किसी गार्डन में आप विजिट करोगे, मैरिज होगी, सेलिब्रेशन होगा, वहाँ बहुत सारे फ्लावर्स की डेकोरेशंस होंगी। बहुत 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 ब्यूटीफुल कार्ड्स हैं। कुछ लोगों के लिए थर्टीन इंपॉर्टेंट हो सकता है, सिक्सटीन इंपॉर्टेंट हो सकता है, ट्वेंटी सिक्स इंपॉर्टेंट हो सकता है, नाइन इंपॉर्टेंट हो सकता है। कॉफिन, कुछ लोग जो पुरानी चीज़ें, जो टॉक्सिक relationship हैं, जो वर्क नहीं कर रहे हैं, उन लोगों को, उन चीज़ों को छोड़कर आगे एक नई शुरुआत करेंगे। जो कि मुझे यहाँ पे भी दिखा था कि जो चीज़ें आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि मैंने बोला है जो चीज़ें हाइड थी वो ओपन अप हो जाएंगी, जो कन्फ्यूज़न है वो क्लैरिटी में कन्वर्ट हो जाएगी। देन डेफिनेटली कुछ लोग कुछ पर्सन को छोड़ के किसी नए पर्सन के साथ अपनी लाइफ आगे बढ़ाएंगे। एक और कार्ड लेती हूँ, बियर, बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है। कुछ लोग बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे, नेगेटिव लोगों को अपने पास से हटा देंगे। ये दोनों कार्ड्स यही बता रहे हैं। एंड कोई आपका वेलविशर है जो अभी तक वेलविशर होने की कोशिश कर रहा है और दिखावा कर रहा है, फाइनली वो रिवील हो जाएगा, उसको आपको उसका रियल फेस डेफिनेटली दिखाई देगा। And your last message is की, जो कि मैंने ऑलरेडी बोला कि जो डोर है वो ओपन हो जाएंगे, जो डाउट्स हैं उनमें आपको क्लैरिटी मिल जाएगी एंड बहुत बेहतरीन आपका फ्यूचर रहेगा। एंड guidance कार्ड निकाल लेती हूँ। Friendliness, again marriage, reunion, and message ये है कि आपको मिलजुल के लाइफ में आगे बढ़ना है। ट्रांसफॉर्मेशन, बहुत कुछ लोग पेन से गुजर रहे हैं, लेकिन उस पेन में आपकी ट्रांसफॉर्मेशन है। डेफिनेटली ये पेन ख़त्म हो जाएगा एंड एक नई शुरुआत होगी। मेच्योरिटी, आपको मेच्योर कर, बनने की ज़रूरत है। एंड मैं आपको ये भी बता दूं कि 2021 में आप लोग डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा मुझे मेच्योर होते हुए दिखाई दे रहे हैं। आप समझ जाएंगे क्या चीज़ें आपके लिए हैं, क्या चीज़ें आपके लिए नहीं हैं। जो नहीं है उनसे मूव ऑन हो पाएंगे, जो आपके लिए हैं उनको एक्सेप्ट कर पाएंगे एंड अपनी लाइफ को फुल एंड फाइनली बहुत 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 एंजॉय करने वाले हैं। All the best for your future. I hope you like this reading. If you really like, don't forget to thumbs up and share this in your group. Please do subscribe my channel if you like this video. If you didn't subscribe my channel, and click the bell icon so that हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको डेफिनेटली मिले। एंड ये मैसेजेस की अगर आप Personal reading बुक कराना चाहते हो तो 2100 चार्जेस है, जिसमें आपको प्रॉपर रिकॉर्डेड वीडियो मिलेगी जो सिर्फ आपकी होगी। Bye for now, have a good day.
हेलो फ्रेंड्स, वेलकम here. जिन्होंने ये ब्यूटीफुल सा कार्ड सेलिब्रेशन चूज़ किया है, हम लोग इस रीडिंग में चेक करने वाले हैं कि 2021 आप लोगों के लिए कैसा रहने वाला है। ये रीडिंग हज़ारों लोगों के लिए है, लेकिन सिर्फ और सेम ऐसी रीडिंग अगर आपको सिर्फ आपके लिए चाहिए तो उसका चार्जेस हैं 2100 एंड डिटेल और व्हाट्सएप नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है, वहाँ से जाके आप नंबर ले सकते हैं और अपनी Personal reading भी बुक करा सकते हैं। तो your first card is celebration, good news, time for celebration. तो 21 आप ले, आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ेस लेके आने वाला है, सेलिब्रेशन का टाइम ले, लेके आने वाला है। आप लोग काफ़ी चीज़ें सेलिब्रेट करने वाले हो। जिन न्यूज़ का आप बहुत टाइम से वेट कर रहे थे वो गुड न्यूज़ आएगी एंड देन सेलिब्रेशन होगा। ये टाइमलेस रीडिंग है। टाइमलेस इसलिए है कि पूरे 21 ईयर के लिए है, तो जब भी आप चाहें देख सकते हैं। रेस्ट ये जनरल रीडिंग है, तो जो मैसेजेस आपके से रेजोनेट करें वो आप रख लें एंड लीव द रेस्ट। तो टारो से चेक करेंगे कि टारो क्या कहते हैं आप लोगों के बारे में। The emperor, beautiful, very very beautiful energy. आप लोग इन द ईयर 2021 में काफ़ी ज़्यादा मैच्योर होने वाले हो, वेल बैलेंस होने वाले हो, प्रैक्टिकल होने वाले हो, चीज़ों को बेहतरीन तरीके से हैंडल करने वाले हो, एक अच्छी अथॉरिटी पर जाने वाले हो। अगर आप में से बहुत सारे लोग किसी जॉब के लिए ट्राई कर रहे हैं तो डेफिनेटली उन्हें हायर लेवल की अच्छी पोस्ट मिलने वाली है। द सन, सुपरस्टार। कुछ लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं, डेफिनेटली वो सन की तरह राइजिंग वे में आगे बढ़ेंगे। नेम, फेम, पैसा, सेलिब्रेशन, तरक्की। एंड अगर आप लोग बेबी प्लान कर रहे हो तो बेबी भी बहुत ज़्यादा ब्राइटेस्ट चांस है कि एक सूर्य की तरह आप 2021 में उभरो एंड अपनी लाइफ के सारी ब्लॉकेजेस, सारा अंधेरा मिटाकर उसमें सवेरा ही सवेरा कर दो एंड रोशन कर दो ज़िंदगी को। Your next card is Knight of Cups, again a very beautiful card, and bottom is strength. I hope कि आप लोग कार्ड्स को देख पा रहे हैं। Cancer, Pisces, Scorpio, Libra, Leo, Aries, आप लोग हो सकते हो सन मून वीनस राइजिंग में, या फिर आपके पर्सन हो सकते हैं अगर आप किसी से बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हो। एंड कुछ लोग स्कॉर्पियो भी हो सकते हैं यहाँ पर। देखिए, वन थिंग इज दिस, आप लोग बहुत इंटेलिजेंट हो, पढ़े लिखे हो, एजुकेटेड हो, स्पिरिचुअल हो, धार्मिक हो, बहुत सारी चीज़ों की नॉलेज आपके अंदर है। सेकेंड थिंग इज दिस कि कुछ चीज़ों पे इवन दो हर एक चीज़ पर आप इजीली गिव अप नहीं करते, आप चीज़ों को बैलेंस करने की कोशिश करते हो, वेल सेटल करने की कोशिश करते हो एंड ईजिली गिव अप करना आपने सीखा ही नहीं है। आपके अंदर इतनी सहन शक्ति है, आपके अंदर इतने पेशेंस हैं, आपके अंदर इतना धैर्य है, आपके अंदर इतनी हिम्मत है, जितनी हिम्मत, धैर्य, पेशेंस, सब्र किसी के अंदर नहीं होता।
दरअसल लोगों को जब भी किसी चीज़ में दुख मिलता है, कोई चीज़ें वर्क नहीं करती, तो हम लोग मूव ऑन कर जाते हैं। लेकिन आप लोग ऐसे पर्सन हो जो मूव ऑन नहीं करना चाहते, उन्हीं चीज़ों को टाइम देकर बैलेंस में लाना चाहते हो, गिव अप नहीं करना चाहते, मेहनत से नहीं डरते, स्ट्रगल से नहीं डरते, पेशेंस धैर्य रखते हो, बहुत हिम्मत वाले हो, बहुत लविंग हो, बहुत केयरिंग हो, जस्ट लाइक चाइल्डिश हो, आपका मन जस्ट लाइक चाइल्ड है, सबके लिए बहुत इनोसेंट, बहुत काइंड, बहुत ऑनेस्ट। आप किसी का बुरा ड्रीम में भी नहीं सोच सकते। एंड मैं मास्टर कार्ड से चेक करना चाहूँगी कि 21 में क्या चेंजेस आने वाले हैं। अभी तो वैसे मैंने आपको आपके बारे में बताया है, अभी थोड़ी देर में मैं चेंजेस के बारे में भी बताऊँगी। द टावर, द टावर के बाद द सन है, समझ रहे हैं आप? मास्टर कार्ड है the tower, that means a big transformation आप लोगों की लाइफ में आने वाला है। जो चीज़ें आप 2020 में अचीव नहीं कर पाए, 2020 में जिन चीज़ों को आपने लॉस कर दिया, चाहे वो कोई relationship हो, चाहे कोई जॉब हो, चाहे कुछ भी हो, लेकिन नई शुरुआत 2021 में डेफिनेटली होने वाली है। वही relationship आपके लाइफ में आएगा या कोई और, कैन नॉट प्रिडिक्ट बिकॉज ये जनरल रीडिंग है, बट स्टिल मैं यहाँ पे ये कहूँगी कि कुछ बहुत बेटर होगा। अगर वही पर्सन आएगा तो वो पूरा तरह से ट्रांसफॉर्म होके आएगा, एक ऐसा पर्सन बन के आएगा जो आपको डिज़र्व करेगा एंड आप उसको डिज़र्व करेंगे, या फिर कोई नया पर्सन आएगा, कोई नई जॉब आएगी, कोई नई अथॉरिटी आएगी। जिस भी चीज़ में अगर आप टूट चुके हैं, थक चुके हैं, 2020 में परेशान हो चुके हैं, तो 2021 में टावर के बाद द सन है, दैट मीन्स उन चीज़ों की नई शुरुआत होने का समय इन द ईयर 2021 है। एंड बॉटम है जस्टिस। जस्टिस मुझे यहाँ पे कुछ लोगों की मैरिज भी बताता है एंड बहुत ही ट्रेडिशनल वे से ये मैरिज होगी, ठीक है। जस्टिस आपको मिलेगा, इंसाफ आपको मिलेगा। लिब्रा आप या आपके पर्सन हो सकते हैं। कुछ लोगों का अगर हाल फिलहाल में ब्रेकअप हुआ है तो 2021 में रिकन्सिलेशन और मैरिज की काफ़ी परफेक्ट वाइब्स हैं। कुछ लोगों का अगर आफ्टर मैरिज बेबी के साथ सेपरेशन हुआ है तो भी 2021 में चांसेस रहेंगे कि आपका और आपके बेबी का और आप बेबी के फादर का बहुत जल्दी पैचअप हो जाए और आप सब एक हैप्पी फैमिली की तरह साथ में रह पाएँ, क्योंकि अभी तक आपने गिव अप नहीं किया है एंड आपको उस पर्सन का वेट है। वहीं अगर आप लोग जॉब के लिए वेट कर रहे हो तो बहुत अच्छी अथॉरिटेटिव और हाई लेवल की जॉब आपको मिलने वाली है, जिसमें आप बहुत you know appreciation gain करोगे। सब लोग आपकी तारीफ़ करेंगे, आपकी मेहनत की, आपकी काबिलियत की, आपके नॉलेज की और आपके एक्सपीरियंस की, ठीक है। बहुत रिस्पॉन्सिबल होने वाले हो, ट्रैवल करने वाले हो कहीं, और ये ट्रैवल मुझे आप लोगों का लव लाइफ के रिगार्डिंग लगता है। हो सकता है आप किसी हिल स्टेशन पे जाओ, हो सकता है कि आप किसी पर्सन से मिलने जाओ जिसको आप लव करते हो, या कोई और पर्सन आपसे मिलने आए जो आपको लव करता है या करती है।
दूर देश से आए, आउट ऑफ सिटी से आए। तो अगर आप लोग बहुत टाइम से सोच रहे हो कि बात तो चल रही है, कब मिलेंगे कब मिलेंगे, तो 2021 में मिल लोगे, कमिटमेंट हो जाएगी, मैरिज भी हो जाएगी बहुत सारे लोगों की। एंड देखते हैं और कार्ड्स क्या बताते हैं। And it is very very surprising, double sun है, इससे ब्राइटेस्ट एनर्जी क्या हो सकती है। 31 आपके लिए इंपॉर्टेंट डेट हो सकती है, 4 आपके लिए इंपॉर्टेंट डेट हो सकती है, 13 आपके लिए इंपॉर्टेंट डेट हो सकती है, 22 आपके लिए इंपॉर्टेंट डेट हो सकती है। डबल सन, अगर कोई चीज़ इतनी टॉक्सिक थी जो आपके लिए थी ही नहीं, ऑब्वियसली रिजेक्ट हो जाएगी एंड एक न्यू बिगनिंग होगी। एंड वहीं अगर कोई ट्रांसफॉर्म होके आपकी लाइफ में आएगा तो डेफिनेटली वो चीज़ों की भी पॉसिबिलिटी है। अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग मैसेजेस हैं। गार्डन 20 आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, डे और डेट जो भी है ये। And garden, garden is again implying कि कोई आपको मिलने आ रहा है आउट ऑफ सिटी से एंड आप लोग गार्डन में मिल रहे हो, ने-, किसी नेचुरल प्लेस पे मिल रहे हो, डेट कर रहे हो, इंजॉय कर रहे हो एंड ऑब्वियसली आप लोग नेचर लवर हो। Okay, next message is fox. अगर कोई चीज़ आप बहुत टाइम से अपने कंधे पर उठाकर चल रहे हो एंड वो आपके लिए रिलायबल नहीं है, वो जस्ट लाइक अ बर्डन है, एक बोझ है, तो आप बहुत जल्दी उस बोझ को रिलीज़ करने वाले हो। 14 आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। क्रॉस, अगेन आप लोग कट क्लियर और क्लींस करने वाले हो जो चीज़ें आपके लिए वर्किंग नहीं है। एंड आप लोग काफ़ी स्पिरिचुअल होने वाले हो, खुदा में विश्वास रखने वाले हो, डिवाइन आपके साथ है, यूनिवर्स आपके साथ है। 36 भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, 9 आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, 5 आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। एंड वन मोर कार्ड मैं लेना चाहूँगी, very very beautiful card, fish. 34 आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, 7 आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। फिश का कार्ड ये बताता है कि आपकी लाइफ में अबंडेंस की तो कोई कमी रहेगी नहीं। कैरियर के बिहाफ से ये पाइल बहुत बहुत परफेक्ट है। कैरियर में आपको बहुत अच्छी जॉब मिलने वाली है, अच्छी अथॉरिटी मिलने वाली है, आप लोग बहुत तरक्की करने वाले हो। लव लाइफ के भी आपसे जो चीज़ें टॉक्सिक हैं उन चीज़ों को छोड़कर आप नए पर्सन के साथ आगे बढ़ोगे, या फिर रिकन्सिलेशन की भी वाइब्रेशन यहाँ पर है कुछ लोगों के लिए कि आपको जस्टिस मिलेगा, रिकन्सिलेशन होगा क्योंकि आपने गिव अप नहीं किया है। बहुत सारे मैरिड लोग भी अपने पर्सन का वेट कर रहे हैं, no any doubt in it. बहुत जल्दी आप लोगों की न्यू शुरुआत, नई हैप्पीनेस वाली journey and double sun is the confirmation की सब चीज़ों के अंधकार को मिटाकर आप उजाला ही उजाला अपनी ज़िंदगी में भरने वाले हो एंड अपनी लाइफ को रोशन करने वाले हो। टर्निंग इन, अब आप 2021 में अपनी खुशियाँ, अपनी ज़िंदगी, अपने बारे में सोचोगे, औरों के बारे में नहीं सोचोगे, जो कि मैंने ऑलरेडी बताया एम्परर से भी। और आपको यही करना है, ये guidance भी है आपके लिए। मेडिटेशन करो, लेटिंग गो, जो चीज़ें नहीं वर्क कर रही हैं जाने दो।
अगर आपकी होंगी तो लौट के डेफिनेटली आप तक आएंगी, कोई भी उन्हें रोक नहीं सकता। वहीं जो soulmate twin flame है, कंप्लीशन की तरफ बढ़ेंगे, मैरिज की तरफ बढ़ेंगे, रिकन्सिलेशन और रीयूनियन की तरफ बढ़ेंगे। आपकी लाइफ में जो अधूरापन है वो डेफिनेटली 2021 में पूरा हो जाएगा। तो ये थी आपकी रीडिंग जिन्होंने सेलिब्रेशन का कार्ड चूज़ करा और डेफिनेटली नो एनी डाउट आप लोगों की लाइफ में गुड न्यूज़ेस और सेलिब्रेशंस की बौछार आने वाली है। ओके, तो ये रीडिंग थी आपके लिए, आई होप रेजोनेट की होगी, पसंद आई होगी। For more clarity you can book your personal paid readings too. और इसी तरह की 2021 की रीडिंग चाहिए तो 2100 रुपीज़ चार्ज है। आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर है, वहाँ पे व्हाट्सएप करके जी पे, फ़ोन पे, पेटीएम कुछ भी करके अपनी रीडिंग बुक करा सकते हो। इसी तरह की एक रिकॉर्डिंग रीड, अ, रिकॉर्डेड वीडियो आपको मिलेगी। Bye for now, have a good day, take care. Welcome friends जिन्होंने पाइल 3 ड्रीम्स का कार्ड चूज़ किया था। I will communicate with you through dreams. तो यहाँ पे डिवाइन यूनिवर्स, जिस भी स्पिरिट में आप बिलीव करते हैं, इवन दो साईं बाबा जी आपको कहते हैं कि आप अकेले नहीं हो, आप अलोन नहीं हो। जब आप उदास होते हो, परेशान होते हो, तो मैं आपके सपनों में आता हूँ, या फिर जिस भी सुप्रीम पावर में आप बिलीव करते हैं वो अपने आपके सपने में आती है एंड आपके साथ कम्युनिकेट करती है। तो अगर सपनों में आपको कोई भी संकेत मिलता है तो आप उनको समझने की डेफिनेटली कोशिश किया करें। आप लोग काफ़ी स्पिरिचुअल हैं, no any doubt, and God से काफ़ी ज़्यादा कनेक्टेड हैं। ये टाइमलेस रीडिंग है क्योंकि पूरे 21 ईयर के लिए है। 21 में जब भी देखेंगे रेजोनेट करेगी डेफिनेटली, काफ़ी ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी। एंड पाइल 3 के लिए बार बार वाइब्रेशन पाइल 1 के लिए की भी आ रही है। अगर आप चाहें तो पाइल 1 भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। 2100 रुपीज़ चार्ज है। अगर आपको 21 में 21 ईयर की सेम ऐसी रीडिंग पर्सनल अपने लिए भी करवानी है, बिकॉज Personal reading में सिर्फ आपकी बात होगी, हज़ारों लाखों लोगों की नहीं बात होगी, ठीक है। विदाउट वेस्टिंग मच टाइम चलते हैं रीडिंग की ओर। आप लोग वो रीडिंग चाहें Personal reading तो बुक करा सकते हैं। डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर गिवन है। 2100 जी पे, फ़ोन पे, पेटीएम के थ्रू पे करके आप रीडिंग बुक कराएं एंड डेफिनेटली ऐसी ही रिकॉर्डेड वीडियो आपको मिलेगी जो कि सिर्फ आपकी होगी। एंड हम चेक करते हैं टैरो क्या कहते हैं। Five of swords, the sun, oh my god, बहुत ही बेहतरीन कार्ड है। And five of pentacles, okay. Bottom check करते हैं, the star, Gemini, Libra, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn, Cancer, Pisces, Scorpio. आप या आपके पर्सन जिसके साथ आप बहुत डीपली कनेक्टेड हैं वो हो सकते हैं।
आप लोग किसी सिचुएशन से बहुत फेडअप हो चुके हैं, थक चुके हैं। कुछ लोग बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल क्राइसिस को फेस कर रहे हैं एंड कुछ लोग अपने पर्सन को मना मना कर थक गए हैं, लेकिन वो हैं कि इंसल्ट करने का मौका नहीं छोड़ते, नाराज़ होने का मौका नहीं छोड़ते। आप मनाते रहते हैं, वो नाराज़ होते रहते हैं, लेकिन एक अच्छी कंपैटिबिलिटी नहीं बन पा रही। कुछ लोग मैरिड हो सकते हैं, आफ्टर मैरिज सेपरेटेड हो सकते हैं, कुछ लोग बिफोर मैरिज सेपरेटेड हैं। बहुत कम बात होती है या फिर होती ही नहीं। ये पर्सन काफ़ी ईगोइस्टिक है, आपकी इंसल्ट कर देते हैं, गुस्से में कुछ भी बोल देते हैं। इनका अपने गुस्से पर बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं है। आप इनको फॉलो करते करते थक गए हो एंड कुछ लोगों के लिए ये भी है कि आपके पर्सन की हाल फिलहाल में जॉब चली गई है, जिसकी वजह से वो बहुत परेशान है, या फिर आपकी जॉब चली गई है। लेकिन स्टिल इतनी सारी प्रॉब्लम्स होने के बाद भी फ्यूचर के लिए आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हो, बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक हो, राइट। अब बात करते हैं कि 2021 आप लोगों के लिए क्या लेके आने वाला है। मैं मास्टर कार्ड निकालती हूँ। मास्टर कार्ड है द चैरियट एंड बॉटम है द डेविल। देखिए friends, the bottom is the overall energy, the devil. That means जब आप रीडिंग देख रहे हो आप बहुत नेगेटिव हो, बहुत लो हो, बहुत परेशान हो, डोमिनेटिंग लोगों से, नेगेटिव लोगों से, उन लोगों से जो आपका फ़ायदा उठाकर चले जाते हैं, चाहे वो फाइनेंशियली हो, चाहे वो इमोशनली हो, चाहे वो फिजिकली हो। कुछ लोगों से जो आपको यूज़ करके चले जाते हैं, अपने एडिक्शन से, लोगों के एडिक्शन से, या फिर आपके नियरेबल नियर वंस हैं जिनको कुछ एडिक्शन है और उस, उनकी उन गलत एडिक्शन से आप बहुत ज़्यादा परेशान हो। द चैरियट 2021 में अगर रियल में आप किसी रिलेशनशिप से, सिचुएशन से या ऐसे पर्सन से बहुत परेशान हो जिसने आपका मिसयूज़ किया है, आपका फ़ायदा उठाया है, आपसे फाइनेंस हेल्प ली है, फिजिकल हेल्प ली है, इमोशनल हेल्प ली है, जिस तरह की भी हेल्प ली है, क्योंकि यहाँ पे एडिक्शन बहुत ज़्यादा है, आप उस टॉक्सिक रिलेशनशिप को छोड़कर आगे बढ़ जाओगे। हो सकता है आप में से काफ़ी लोग कृष्ण को काफ़ी ज़्यादा मानते हो, सूर्य को काफ़ी ज़्यादा मानते हो, सूर्य की पूजा करते हो, कृष्ण की पूजा करते हो, राइट। तो यहाँ पे जो मुझे चीज़ें दिख रही हैं कि साईं बाबा को तो ऑब्वियसली मानने वाले हो ही सकते हैं। वैसे तो डिवाइन इज़ अल्टीमेटली यूनिक, जिसको भी मानते हैं नो मैटर।
2021 में आप बेहतरीन बैलेंस बना पाएंगे अपने लाइफ में। जो चीज़ें अभी तक आपको परेशान कर रही थी, दैट मीन्स आप बार बार इमोशनल होते हैं एंड सामने वालों की नेगेटिव चीज़ों को भी एक्सेप्ट कर लेते हैं, क्योंकि आप उनको बहुत प्यार करते हैं, आप उनको खोना नहीं चाहते, आप उनकी खुशियाँ चाहते हैं और उनकी खुशियों के लिए वो काम कर देते हैं जो आपको गवारा नहीं है, जो आपका मन गवारा नहीं करता, लेकिन बिकॉज ऑफ उन्हें पसंद है आप रेडी हो जाते हैं। तो 2021 में आप बैलेंस बना पाएंगे, 2021 में आप इक्वल गिव एंड टेक रख पाएंगे, 2021 में आप अपने आप को प्रैक्टिकली आगे चला पाएंगे, 2021 में आप उस रिलेशनशिप को छोड़कर आगे बढ़ जाएंगे। आई नो कि छोड़कर बढ़ना इतना आसान नहीं है, रह रह के आपको याद भी आएगी। 2021 में आप उनको मिल, आप उनको स्पाई भी करेंगे, उनके बारे में सर्च भी करेंगे, बट स्टिल आप इतने कॉन्फिडेंट हो जाएंगे कि जो चीज़ें आपके लिए एक्सेप्टेबल नहीं है, जो चीज़ें आपको पसंद नहीं है, अब आपने उन चीज़ों को सिर्फ उस पर्सन की खुशियों के लिए एक्सेप्ट नहीं करना, आपने अपनी खुशियों के लिए चलना है। इन चीज़ों की क्लैरिटी आपको डेफिनेटली 2021 में मिल जाएगी। आप लोग बहुत सैड हो जाते हैं तो आपको बहुत अच्छे अच्छे ड्रीम्स आते हैं जिसमें डिवाइन आती हैं, सुप्रीम पावर्स आती हैं, एंजल्स आते हैं, साईं बाबा आते हैं। तो डिवाइन आपको ये कहना चाहती है कि वो आपको ड्रीम्स में बहुत कुछ बताती है, तो उन चीज़ों को समझने की ज़रूरत है और लाइफ में वो चेंजेस लाने की ज़रूरत है। आप ब्यूटीफुल सन हो यार, आप ब्यूटीफुल सन हो। आप ब्यूटीफुल सन का मतलब ये है कि हज़ारों लाखों यहाँ प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन शुरुआत तो बहुत ब्राइटेस्ट होने वाली है, चेंज बहुत मेजर होने वाला है। डेविल से सन की एनर्जी में आप लोग आने वाले हो, डेविल से चैरियट, चैरियट से सन, समझ रहे हो आप? आप सारी नेगेटिविटी, सारे एडिक्शन को लांघ कर, पार कर, क्रॉस करके अपनी एक नई शुरुआत ज़िंदगी कर, करने वाले हो। कुछ लोग, मुझे ऐसा भी दिख रहा है कि मैरिज लाइफ में बहुत ज़्यादा परेशान हैं, कुछ लोगों के रिलेशनशिप अच्छे नहीं चल रहे होंगे, तो आप अपने बच्चे को, अपनी लाइफ को एक नई शुरुआत की तरफ आगे बढ़ाओगे, उन टॉक्सिक रिश्तेदारों से, रिलेशनशिप से हटाकर, ठीक है। एंड यहाँ पे 2021 में मुझे दिखाई दे रहा है कि आप लोगों के फाइनेंशियल मैटर सॉल्व होंगे, रिलेशनशिप के मैटर सॉल्व होंगे एंड आप लोगों के, आप लोगों की काफ़ी ज़्यादा हीलिंग भी होगी, ठीक है। आप लोगों की काफ़ी ज़्यादा हीलिंग होगी एंड मैक्सिमम ये चीज़ें कुछ लोगों के लिए तब पॉसिबल हैं अगर वो अपने आप को इतना स्ट्रांग बना लें कि टॉक्सिक चीज़ों से बाहर निकल पाएँ। बिकॉज हम इतने ज़्यादा एडिक्टेड हो जाते हैं, अगर लव हमें बहुत ज़्यादा पेन दे रहा है लेकिन तब भी हम उस लव के पीछे भाग रहे हैं ना, तो वो लव नहीं है, वो एडिक्शन है। समझ रहे हैं आप मैं क्या कह रही हूँ? अगर आप उस एडिक्शन से निकलने को रेडी हैं, अब अगर आप चेंजेस लाने को रेडी हैं, तो डेफिनेटली आप ग्रो करेंगे। बहुत बहुत पॉजिटिव कार्ड्स हैं। एंड और कार्ड्स चेक करते हैं क्या बताते हैं 2021 में क्या चेंजेस आएंगे। Book बुक बुक बुक, बहुत सारी चीज़ें नई आएंगी, बहुत सारे चैप्टर नए आएंगे, बहुत सारी पुराने चैप्टर्स को क्लोज करके आप आगे की लाइफ में आगे बढ़ेंगे। राइडर, डबल कंफर्मेशन, यहाँ चैरियट और यहाँ राइडर। मूव ऑन करने की ज़रूरत है और किसी एक्शन को लेने के बारे में आप बहुत टाइम से सोच रहे हो तो वो एक्शन लेने की ज़रूरत है। 26 8 1 19 28 आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट डेट्स हो सकती हैं। Tower, tower 19 again, tower is again implying here कि आपको टॉक्सिक चीज़ें ख़त्म करके एक नई बुनियाद से नई दुनिया, नई ज़िंदगी और एक नया बैलेंस बना के नया टावर खड़ा करने की डेफिनेटली ज़रूरत है लाइफ में, नई बुनियाद। Lilies, romantic life, loving life, caring life आपका वेट कर रही है, लेकिन आप टॉक्सिक चीज़ों के पीछे भाग रहे हो। 30 आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, 3 आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, 12 आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, 21 आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो why are you in too much toxic things जबकि ब्यूटीफुल लाइफ आपका वेट कर रही है। I know कि twenty one is the right time जब आप इन चीज़ों को समझ के आगे बढ़ पाओगे। And one more message is for you, that is garden. 20 आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है डेट। और अगर आपका नेचर में इंटरेस्ट है, गार्डनिंग में इंटरेस्ट है, एंड ऑब्वियसली आपको अपनी हीलिंग के लिए नेचुरल प्लेसेस पर विजिट करके वहाँ शांति से बैठना चाहिए, किसी लेक के पास, किसी झील के पास, किसी ग्रीनरी वाले प्लेस में, डेफिनेटली आपकी हीलिंग होगी एंड आप अलग वे से अपने लाइफ को समझ पाओगे, जान पाओगे। देखते हैं डिवाइन क्या guidance देना चाहती है आपको। माइंड, सारे कार्ड्स इतने you know flow में आते हैं कि it's really very very surprising and I am really very thankful to God कि इतनी अच्छी guidance मेरे टैरो कार्ड्स के थ्रू मिलती है। सही में देखिए, आप लोगों का माइंड, ज़िंदगी, लाइफ कुछ लोगों ने ख़राब करके रखी है। सोच सोच के आप परेशान हो गए हो एंड वो सोच सोच के सब कुछ सड़ गया है, गल गया है, लेकिन कुछ नहीं हो पा रहा है। तो ज़रूरत है ओवरथिंक कम से कम करने की, हीलिंग करने की, नेचुरल प्लेसेस पे विजिट करने की और अपने आप को बेटर बनाने की। पॉसिबिलिटीज़, ऐसा नहीं है कि अगर आप सिचुएशन से मूव ऑन कर जाओगे तो वो पर्सन, वो जॉब, वो कैरियर, वो हेल्थ, वो घर आपको कभी नहीं मिलेगा जिससे आप मूव ऑन नहीं कर पा रहे हो, जिसका आपको एडिक्शन है। मिलने की पॉसिबिलिटी हमेशा रहती है, लेकिन ऐसे रहते रहते तो आप ख़त्म हो जाओगे, लेकिन आ, वो सक्सेस नहीं मिल पाएगी आपको जो आप चाहते हो। रिसेप्टिविटी आपके लाइफ में आएगी। अगेन हीलिंग, अगेन हीलिंग। एक कमल का फूल जो कीचड़ में खिलता है, समझ रहे हैं आप इसको कि कुछ भी चीज़ नेगेटिव नहीं है। अगर एक कीचड़ है तो उसमें भी कमल का फूल खिल सकता है।
दैट मीन्स अगर आप चाहें तो अपनी लाइफ को आप बेहतरीन बना सकते हैं, no doubt in it, definitely you can. हर एक इंसान अपनी लाइफ को खुद ड्राइव करता है। जब हम टॉक्सिक relationship में रहना चाहते हैं तो हम रहते हैं, और जब हम ठान लेते हैं कि हमें आगे बढ़ना है तो हमें दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। The dreamer, sorry the outsider. अभी तक लोगों ने आपको घर के बाहर खड़ के, खड़ा करके सिर्फ वेट करवाया है, उनकी कॉल का वेट करवाया है, उनकी मैसेज का वेट करवाया है, हमेशा आपको आउटसाइडर्स की तरह ट्रीट किया है। यहाँ पे भी फाइव ऑफ पेंटिकल, वहाँ पे भी फाइव ऑफ पेंटिकल। तो ज़रूरत है अपनी वर्थ खुद पहचानने की। जहाँ वैल्यू ना हो वहाँ कभी मत रहो, चाहे वो खुदा का टेंपल ही क्यों ना हो। मोमेंट टू मोमेंट, पल पल ज़िंदगी बदल रही है, ज़रूरत है उसको समझने की और लाइफ में आगे बढ़ने की। तो ये थे आप लोगों के मैसेजेस। आई होप कि रेजोनेट किए होंगे, पसंद आए होंगे। 21 में बेहतरीन चेंजेस आपकी लाइफ में आ रहे हैं। गॉड से कनेक्टिविटी आपकी बढ़ रही है, ब्राइटेस्ट सन की तरह आप राइज करने वाले हो, लेकिन उसके लिए आपको टॉक्सिक चीज़ों से अवे होना पड़ेगा। आई एम डैम श्योर कि ये रीडिंग आपसे रेजोनेट की होगी, पसंद आई होगी। For more clarity you can book your personal paid readings too. Bye for now, have a good day, take care, love you everyone.